तो कभी कहेंगे पवन जी ने ये कर दिया हमारा, खेसारी जी ने ये कर दिया, रिटेस बंडे जी ने ये कर दिया, सारे लोग कर ही दिये, आप अपने आपको गवईया बोलते हैं अपने मुह में इतना गंदा सक्यूडा लेके, आप क्या करते हैं, पवन जी ने मेरा ये गा कि अपको यह नहीं पता है कि जब से माननिये पवन सिंग जी घार हैं जब पवन जी का पहला इल्बम आया होगा तब आप साइट धर्थी में पाइदा भी नहीं वे होंगे बोजपुरी में एक विवात खत्म नहीं होता है, आपने सुना राकेश मिश्रा की ये सारी बाते जो उन्होंने लाइव आके गोलू राजा के बारे में कही, तो गोलू राजा भी कहां पीछे रहने वाले हैं, लाइव आकर उन्होंने भी राकेश मिश्रा की बगिया उगेड दी, अब ये जो लड़ाई है और वल्गर और वर्स होती जारी है, खैर उस पर हम नहीं जाएंगे हम इस पर की पवन सिंग के जो फैंस है, वो भड़क गये हैं राकेश मिश्रा पर, जी हां राकेश मिश्रा के लिए पवन सिंग के फैंस ये कह रहे हैं, कि जब पवन सिंग की लड़ाई चल रही थी या पवन सिंग का विवाद चल रहा था, तो उन्होंने किसी भी भोजपुरिया कलाकार का नाम नहीं लिया तो ऐसे में राकेश मिश्रा ने अपने लाइव में आकर गोलु राजा पर अगर उन्हें तंजिकशना ही था तो और भोजपुरिया स्टार्स के बारे में क्यूं कह रहे हैं और उन्हें अपने लडाई को अपने तक्सीमित रह राकेष मिश्रा पर बढ़के प्रण जो कि सही नहीं है क्या जो पवन सिंग के फैंस राकेश मिश्रा पे एलिगेंस लगा रहे उन्हें ट्रोल कर रहे वो सही है अगर सही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए